Hello friends, welcome to the success Kendra. Friends, आज इस वीडियो में हम लोग सिक्सटी सेवेंथ BPSC PT exam 2021 के लिए अड़तीसवीं बीपीएससी से लेकर के छियासठवीं बीपीएससी तक में जितने भी बिहार से कृषि उद्योग एवं विविध से संबंधित प्रश्न पूछे गए हैं उनको हम लोग एक ही वीडियो में कवर कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, घटना चक्र पूर्वावलोकन की जो पुस्तक आई हुई है 2022 की, इसमें बीपीएससी में जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं उनको सब्जेक्ट वाइज हम लोग कवर कर रहे हैं और ऑलरेडी हम लोगों ने लगभग लगभग इस बुक को कवर कर लिया है। अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, लिंक आपको सभी वीडियोज़ का आज की इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को यानी कि घंटे के निशान को जरूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी इस तरह का कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड किया जाए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने आपको बताया है कि आज की इस वीडियो में हम लोग बिहार राज्य के कृषि उद्योग एवं विविध से संबंधित जितने भी प्रश्न अब तक बीपीएससी में पूछे गए हैं उनको हम लोग कवर करने वाले हैं। देखिए फ्रेंड्स, आज के सेशन का हमारा पहला प्रश्न है कि बिहार सरकार ने 1 अप्रैल 2019 से सार्वजनिक वित्तीय प्रबंधन प्रणाली CFMS शुरू की है। यह प्रणाली देखिए, इसके संबंध में यहाँ पर कथन दिए गए हैं और इनमें से राइट आंसर आपको चुन करके बताना है। देख सकते हैं यह प्रश्न जो है प्रीवियस ईयर में यानी कि पिछले वर्ष छियासठवीं बीपीएससी में यह प्रश्न 2020 में पूछा गया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर थोड़ा सा आप ध्यान देंगे, देखिए CFMS, यहाँ मैं लिख देता हूँ अंग्रेजी में CFMS, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? इसका फुल फॉर्म होता है कॉम्प्रिहेंसिव फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम। देखिए बिहार सरकार ने बजट प्रबंधन के लिए TCS company से एक सॉफ्टवेयर तैयार करवाया है और इसका नाम है क्या? CFMS यानी कि कॉम्प्रिहेंसिव फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम। यह प्रणाली बजट निर्माण में पारदर्शिता लाएगी, समय में बचत करेगी तथा योजनाओं के प्रभावी क्रियान्वयन में सहायता करेगी। तो देख लीजिएगा राइट आंसर इसमें से एक से अधिक इसका हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर ई इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, एक से अधिक। अगला प्रश्न देख लीजिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि भारत सरकार ने 2 जनवरी 2020 को बिहार राज्य को कृषि कर्मण पुरस्कार प्रदान किया। यह पुरस्कार दिया गया था। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अभी भी इस साल के लिए भी कृषि कर्मण पुरस्कार जो है यह बिहार को क्या किस लिए प्रदान किया गया है? तो देखिए बिहार राज्य को मक्का और गेहूं के क्षेत्र में लगातार उत्पादन के साथ उत्पादकता में वृद्धि के लिए कृषि कर्मण पुरस्कार प्रदान किया है। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, मक्का और गेहूं उत्पादन और उत्पादकता के लिए। फ्रेंड्स इससे पहले ऑलरेडी हम लोगों ने बिहार के इतिहास को, बिहार के भूगोल को, भारत के प्राचीन भारत के इतिहास को, मध्यकालीन भारत के इतिहास को, आधुनिक भारत के इतिहास को, भारत के भूगोल को, विश्व के भूगोल को, पॉलिटी को यानी कि भारतीय राज्य व्यवस्था से संबंधित साइंस में हमने फिजिक्स, Chemistry और बायो को सबको कवर कर लिया है। सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और फ्रेंड्स एडुटेरिया का जो टेस्ट सीरीज चलाया जा रहा है हम लोग उसको भी कवर कर रहे हैं हमारे चैनल के माध्यम से, उसको भी आपके लिए लेकर के आया जा रहा है। तो आप सभी वीडियोस को देख लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। देखिए तीसरा प्रश्न है कि बिहार सरकार ने अगस्त 2018 में एक नई योजना सतत जीविकोपार्जन योजना शुरू की है, इस योजना का उद्देश्य क्या है? तो फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हैं सभी ऑप्शंस आपको दिखाई दे रहे होंगे, ध्यान दीजिएगा। देखिए बिहार सरकार ने 5 अगस्त 2018 को सतत जीविकोपार्जन योजना का शुभारंभ किया था। यह योजना देसी शराब और ताड़ी के उत्पादन तथा बिक्री में जो प्रारंभिक रूप से जुड़े परिवार थे, जिनकी राज्य में शराबबंदी के बाद आर्थिक स्थिति कमजोर हो गई थी, उन जैसे निर्धन परिवारों के लिए जो है, साथ ही साथ अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अन्य समुदायों के जो अत्यंत निर्धन परिवार हैं उनके लिए शुरू की गई है। ऐसे परिवारों को राज्य सरकार इस योजना के अंतर्गत सतत आजीविका एवं क्षमता निर्माण हेतु साठ हजार से लेकर के एक लाख रुपये तक की वित्तीय सहायता प्रदान करेगी। तो देखिए इसमें से देखिए युवाओं को बेरोजगारी भत्ता देना, आ, उसके बाद देखिए ग्रामीण क्षेत्रों में स्थानीय निकायों के माध्यम से रोजगार प्रदान करना, अत्यंत गरीब परिवारों को सतत आय का सृजन करने वाली परिसंपत्तियां प्रदान करना, उसके बाद देखिए युवाओं में दक्षता की वृद्धि के लिए निःशुल्क प्रशिक्षण प्रदान करना। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा, उपर्युक्त में से एक से अधिक। क्लियर। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा कि बिहार सरकार के सात निश्चयों में से निम्न में से कौन सा सम्मिलित नहीं है। देख सकते हैं फ्रेंड्स ये प्रश्न 2020 में पूछे गए हैं। तो देखिए फ्रेंड्स अगर हम बात करते हैं कि सात निश्चय योजना में क्या-क्या शामिल हैं, तो युवाओं के रोजगार पर बल दिया गया है। उसके बाद महिलाओं के रोजगार पर भी आरक्षित रोजगार, महिलाओं का अधिकार, हर घर बिजली लगातार, हर घर नल का जल, घर तक पक्की गली नालियाँ, शौचालय निर्माण, घर का सम्मान, उसके बाद अवसर बढ़े आगे बढ़े। तो देखिए इसमें से अगर हम बात करते हैं तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, बाल कल्याण जो है इसमें शामिल नहीं है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से किस राज्य को केंद्र सरकार द्वारा विशेष श्रेणी दर्जा, ठीक है, कभी प्रदान नहीं किया गया है, विशेष श्रेणी का दर्जा नहीं दिया गया है बिहार को। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। देखिए बिहार के इतिहास में पहली बार राज्य का आर्थिक सर्वेक्षण प्रस्तुत किया गया था। तो पहला आर्थिक सर्वेक्षण जो है यह मार्च 2007 में बिहार के इतिहास में उस समय के जो तत्कालीन उप मुख्यमंत्री सह वित्त मंत्री सुशील कुमार मोदी ने प्रस्तुत किया था। क्लियर, राइट आंसर इसका हो जाएगा सुशील कुमार मोदी। अगर आपसे पूछा जाए कि इस वर्ष यानी कि 2020-21 में जो आर्थिक सर्वेक्षण प्रस्तुत किया गया है यह राज्य का किस क्रम का आर्थिक सर्वेक्षण है, तो ये पंद्रहवां है। इसको भी आपको ध्यान रखना है, पंद्रहवां आर्थिक सर्वेक्षण है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा हाँ तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? राइट आंसर इसका सुशील कुमार मोदी के द्वारा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि बिहार सरकार के द्वारा कर्मचारियों के वेतन एवं पेंशन पर अपने समस्त संसाधनों का कितना प्रतिशत व्यय किया जाता है? तो देखिए फ्रेंड्स, अगर हम बात करते हैं तो अभी का जो ताज़ा रिपोर्ट है उसके अनुसार बिहार सरकार अपने कुल राजस्व प्राप्ति पर जो है कर्मचारी के वेतन एवं पेंशन पर कितना खर्च करती है, तो तीस दशमलव दो प्रतिशत खर्च करती है। इसको आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। दरअसल इसमें ऑप्शन तो नहीं है सही, लेकिन ये आपको ध्यान रखना है तीस दशमलव दो प्रतिशत बिहार सरकार कुल राजस्व प्राप्ति पर राज्य के जो कर्मचारी के वेतन एवं पेंशन पर जो है व्यय करती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि बिहार सरकार विभाजन से पहले की आपसे बात पूछी गई है इसमें प्रश्न में, कितने औद्योगिक क्षेत्र विकास प्राधिकरण थे? तो उस समय जो थे विभाजन के पहले छह थे, क्लियर। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर तो ए हो जाएगा। लेकिन अगर हम अभी बात करते हैं, यहाँ पर आप सभी ऑप्शंस को देख लीजिएगा, ये देखिए 2011 में प्रश्न पूछ लिया गया है, दरअसल ये पहले का पूछ लिया गया है, पूछा गया है 2011 में, लेकिन विभाजन के पहले का पूछा गया है, तो इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे। अगर हम अभी फिलहाल बात करते हैं तो वर्तमान में पटना, भागलपुर, मुजफ्फरपुर और दरभंगा को औद्योगिक क्षेत्र विकास प्राधिकरण के रूप में अधिसूचित किया गया है। नाम आप याद रखेंगे, पटना, भागलपुर, मुजफ्फरपुर और दरभंगा को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि बिहार राज्य पर्यटन विकास निगम की टैगलाइन क्या है? तो इसका टैगलाइन क्या है? ब्लिसफुल बिहार। ये ऑलरेडी कई बार मैंने आपको कराया है, अंग्रेजी में मैं लिख दे रहा हूँ ब्लिसफुल बिहार, क्लियर। तो देखिए कहाँ है ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है। बिहार में कृषि कुंभ मेला 2019 कहाँ आयोजित हुआ था? तो देखिए फ्रेंड्स, ये 9 से लेकर के 11 फरवरी 2019 के मध्य जो है कृषि कुंभ मेला 2019 Mahatma Gandhi integrated farming research institute Motihari में जो है आयोजित हुआ था। तो पूर्वी चंपारण आपको याद रखना है। मोतिहारी देखिए ऑप्शन में दिया गया। अगर पूछा जाए चंपारण में तो पूर्वी चंपारण आपको याद रखना है, पश्चिमी चंपारण नहीं, पूर्वी चंपारण। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि नीति आयोग के स्वास्थ्य सूचकांक 2019 के अनुसार बिहार राज्य का स्कोर क्या है? तो फ्रेंड्स देखिए ध्यान देंगे, अभी जो ये 2019 में जो ये दिया गया था, दरअसल ये 2017-18 के लिए दिया गया था 2019 में, क्लियर। ध्यान रखना है। इसमें बिहार का जो रैंकिंग की अगर स्कोर की अगर हम बात करें तो बिहार का स्कोर बत्तीस दशमलव एक एक था। Option number C right answer हो जाएगा। वहीं अगर आपसे 2015-16 के लिए पूछा जाए, 2015-16 के लिए अगर पूछा जाए तो ध्यान रखेंगे अड़तीस दशमलव चार छः बिहार का स्कोर था, क्लियर। लेकिन अभी फिलहाल 2017-18 पूछा गया था तो बत्तीस दशमलव एक एक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि सितंबर 2020 को वीडियो सम्मेलन द्वारा किस राज्य में घर तक फाइबर योजना शुरू की गई? तो देखिए इसकी शुरुआत जो है यह किस राज्य में की गई है? तो बिहार में की गई है। Right answer option number C हो जाएगा। ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला प्रश्न देखिएगा कि वर्ष 2017-18 के दौरान बिहार में तृतीय क्षेत्र का विकास दर, अब ये देखिए 2017-18 का ये पूछा गया है। अब आपसे क्या पूछा जाएगा? अब आपसे इस बार वाला जो आर्थिक समीक्षा है 2020-21 वाला, ये अब आपसे पूछा जाएगा। तो इसके हिसाब से तृतीय क्षेत्र में कितना हो जाएगा 2020-21 के आर्थिक समीक्षा के अनुसार? तो तृतीय क्षेत्र में ध्यान रखेंगे कितना हो जाएगा, आठ दशमलव, तृतीय क्षेत्र पूछा गया है तो तृतीय क्षेत्र में ध्यान रखेंगे तृतीय क्षेत्र में आठ दशमलव पाँच प्रतिशत हो जाएगा। ठीक है, आठ दशमलव पाँच प्रतिशत। वहीं अगर आपसे पूछा जाए कि प्राथमिक क्षेत्र में, तो प्राथमिक क्षेत्र में तीन दशमलव छः प्रतिशत और द्वितीय क्षेत्र पूछा जाए तो द्वितीय क्षेत्र में आठ दशमलव दो प्रतिशत। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि वर्ष 2017-18 में मौजूदा कीमतों पर बिहार राज्य का सकल राज्य घरेलू उत्पाद। तो फ्रेंड्स देखिए अब आपको जो याद रखना है 2020-21 का जो आर्थिक समीक्षा है उसका आंकड़ा याद रखना है। तो इसके अनुसार अगर हम बात करते हैं 2020-21 के आर्थिक समीक्षा के अनुसार, तो देखिए चालू कीमत पर कितना है, चालू कीमत पर आपको याद रखना है छः लाख ग्यारह हज़ार आठ सौ चार करोड़। ठीक है फ्रेंड्स, ये है आपका चालू कीमत पर। वहीं अगर स्थिर कीमत पर पूछा जाए तो स्थिर कीमत पर कितना है, चार लाख चौदह हज़ार नौ सौ सतहत्तर करोड़। ठीक है, तो अब का आंकड़ा याद आपको रखना है। क्वेश्चन नंबर 17 है कि बिहार की उस परियोजना का नाम बताएं जो निर्यातोन्मुखी इकाइयों की स्थापना के लिए अपेक्षित उच्च स्तरीय अवसंरचनात्मक सुविधाओं के निर्माण पर ध्यान देती है। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा option number B, export promotion industrial park. ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि बिहार राज्य की शिशु मरणांक दर क्या है। अब देखिए यहाँ पर दरअसल झारखंड से अधिक, झारखंड के बराबर, झारखंड से कम अखिल भारतीय स्तर पर। देखिए फिलहाल की अगर हम बात करें तो अभी जो 2020 मई में रिपोर्ट आया था एस आर एस बुलेटिन, जिसको कि क्या कहा जाता है सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम, तो इसके अनुसार अगर हम बात करते हैं तो देखिए इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट जो है ये बिहार में कितना है शिशु मृत्यु दर, तो देखिए ये जो है प्रति हज़ार जन्म पर 32 है। ठीक है, वहीं अगर हम बात करते हैं कि आपका अखिल भारतीय स्तर पर, तो ये अखिल भारतीय भारतीय स्तर पर भी 32 है और झारखंड में यह 30 है। तो राइट आंसर इस हिसाब से देख लीजिएगा, बिहार में जो है झारखंड से अधिक हो जाएगा। ठीक है, तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, झारखंड से अधिक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 19 देखिए कि 2001 जनगणना के अनुसार बिहार राज्य भारत का खाली स्थान दिया गया है, सबसे बड़ा राज्य है। तो दरअसल अब हमको 2011 का ध्यान रखना है, ठीक है, 2011 का जनगणना। तो इसके अनुसार अगर हम बात करते हैं तो बिहार का तीसरा स्थान है। पहले स्थान पर उत्तर प्रदेश है, दूसरे स्थान पर महाराष्ट्र है और तीसरा स्थान पर जो है बिहार है, चौथे स्थान पर पश्चिम बंगाल है। क्लियर, तो right answer option number B हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि गुल्लक बच्चा बैंक कहाँ है? तो गुल्लक बच्चा बैंक जो है यह गरीब बच्चों का एक सामुदायिक बैंक है जो पटना में स्थित है। तो right answer option number B हो जाएगा, पटना। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा, अगला क्वेश्चन हमारा कि बिहार राज्य में गरीबी रेखा के नीचे लोगों की अधिकतम संख्या होने का कारण क्या है? तो भूमि सुधारों में असफलता बिल्कुल सही है, भूमि सुधारों की असफलता, राजनीतिक इच्छा का अभाव बिल्कुल है, श्रमिक वर्ग की अधिक संख्या ये भी है। तो इनमें से सभी इसका राइट आंसर हो जाएंगे। देखिए बिहार में पटसन उद्योग की पट्टी स्थित है। तो देखिए बिहार में पटसन उद्योग मुख्यतः पूर्णिया, कटिहार, सहरसा, दरभंगा में विस्तृत है, जिसमें उत्तरी पूर्वी बिहार, पूर्णिया एवं कटिहार पटसन उत्पादन में प्रमुख केंद्र है। पूर्णिया बिहार में कुल जूट उत्पादन का लगभग 70% उत्पादन करता है। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, उत्तर पूर्वी बिहार मैदान में। तो राइट आंसर यहाँ पर देख सकते हैं ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा, यहाँ पर केवल दो। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि बिहार में पहली चीनी मिल स्थापित हुई थी। देखिए चीनी मिल पूछा गया है और चीनी कारखाना दोनों को ध्यान रखना है। पहला आधुनिक चीनी मिल जो है यह 1904 में मरहौरा, जो कि कहाँ है, सारण जिला में है, वहाँ बनी थी। वहीं अगर आपसे पूछा जाए कि बिहार में चीनी का पहला कारखाना, तो ये 1840 में बेतिया में डचों के द्वारा जो है प्रारंभ किया गया था। ठीक है, तो दोनों को ध्यान रखेंगे। देखिए बिहार का एक इस्पात कारखाना है, तो बिहार का एक इस्पात कारखाना जो है ये दरअसल देखिए 94 में पूछा गया प्रश्न है, तो उस समय ये जमशेदपुर में option number D right answer हो जाएगा, जो कि अब ये झारखंड में चला गया है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि छोटा नागपुर पठार की मुख्य फसल क्या है? तो छोटा नागपुर पठार की जो मुख्य फसल है ये चावल है। ठीक है फ्रेंड्स, चावल हो जाएगा। तो राइट आंसर मुख्य फसल पूछा गया है, तो ऑप्शन एक जो हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए बिहार राज्य की मुख्य नगदी फसल क्या है? नगद फसल यानी कि कैश क्रॉप कौन सी है? तो बिहार में देखिए चाय का तो उत्पादन नहीं होता है, रबड़ का भी नहीं होता है, नारियल और कॉफ़ी का भी बहुत नहीं होता है। तो ये आपका right answer option number C हो जाएगा, गन्ना। ठीक है, बिहार की जो नकदी फसल है ये गन्ना है, तंबाकू है, जूट है। ठीक है, ये ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि बिहार में औद्योगिक वित्तीय सहायता प्रदान करने हेतु कौन प्रमुख वित्तीय संस्था है?
तो ये है बिहार राज्य वित्त निगम, जिसका स्थापना उन्नीस सौ चौवन में हुई थी। ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखेंगे, तो बिहार राज्य वित्त निगम हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि जातिवाद पर आधारित आतंकवादी सेना कास्ट बेस्ड टेररिस्ट की राजनीति निम्नलिखित राज्य में है। तो आपको पता होगा कि ये अपने यहाँ कुंवर सेना, उसके बाद बात करें तो सनलाइट सेना, भूमि सेना, लोरिक सेना, रणवीर सेना, ये सब कास्ट आधारित हैं, तो ये बिहार में हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा कि बिहार राज्य के चुनाव आयुक्त कौन है। तो अभी चुनाव आयुक्त जो है उनका नाम है डॉक्टर दीपक प्रसाद। डॉक्टर दीपक प्रसाद जो कि ऑप्शन में नहीं है, तो ये पहले प्रश्न पूछा गया है, अभी दीपक प्रसाद हैं, नाम ध्यान रखेंगे। देखिए निम्नलिखित में से कौन बिहार और झारखंड राज्य के सह राज्यपाल हैं। देखिए दो हज़ार एक दो में यह प्रश्न पूछा गया था। फिलहाल आपको याद रखना है कि फागू चौहान जो हैं, फागू चौहान जी ये बिहार के राज्यपाल हैं। उसके बाद देखिए अटल बिहारी वाजपेयी सरकार द्वारा किसे बिहार का गवर्नर नियुक्त किया गया था, तो उस समय नियुक्त किनको किया गया था, तो सुंदर सिंह भंडारी को। ठीक है फ्रेंड्स, सुंदर सिंह भंडारी को किया गया था। तो अभी जो है, अभी जैसे मैंने बताया राज्यपाल कौन है, फागू चौहान है। देखिए बिहार पर बकाया ऋण, अब देखिए ये बकाया ऋण जो पूछा गया है ये दरअसल आपको अब बताना है। आर्थिक समीक्षा 2020-21 के अनुसार जो है बिहार पर कुल बकाया जो है ये एक लाख नब्बे हज़ार, यहाँ मैं लिख देता हूँ एक लाख नब्बे हज़ार आठ सौ निन्यानवे करोड़ रुपया। ठीक है, तो इसको ध्यान रखेंगे। वैसे मैं आर्थिक समीक्षा पर एक स्पेशल वीडियो लेकर के आऊँगा जिसमें कम से कम 30 से 40-50 प्रश्न भी मैं कोशिश करूँगा अधिक से अधिक प्रश्नों को शामिल करने के लिए। देखिए केंद्रीय मंत्रिपरिषद में वर्तमान में बिहार के कितने सांसद सम्मिलित हैं, तो अभी जो 7 जुलाई 2021 को मंत्रिमंडल का पुनर्गठन किया गया था उसके पश्चात आपको पता है कि आर के सिंह हैं, आर सी पी सिंह हैं, उसके बाद पशुपति पारस जी हैं और गिरिराज सिंह जी हैं। ये जो है, उसके बाद आपको पता है कि टोटल छः मंत्री हैं जिसमें से चार कैबिनेट मंत्री हैं। चार कैबिनेट मंत्री का आपको मैंने नाम बता दिया और दो जो है राज्य मंत्री हैं, तो टोटल छः याद रखेंगे। क्लियर। चलिए उसके बाद देखिएगा कि विगत वर्षों में बौद्ध भिक्षु यानी कि बुद्धिस्ट मॉन्क्स बिहार में आंदोलन करते रहे हैं नियंत्रण प्राप्त करने को, तो गया के महाबोधि मंदिर का ऑप्शन नंबर ए जो होगा राइट आंसर इसका हो जाएगा। पटना महानगर पालिका के वार्डों की संख्या, तो देखिए फ्रेंड्स अगर हम बात करते हैं पटना नगर निगम की, तो इसका स्थापना 15 अगस्त, डेट सहित याद रखना है, 15 अगस्त उन्नीस सौ बावन को हुई थी। ठीक है, पटना नगर निगम की स्थापना, और ये स्थापना जो हुई थी पटना नगर निगम अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के द्वारा की गई थी। और इसमें वार्डों की संख्या 75 है, कितनी है, 75 है। तो देखिए ऑप्शन में 75 नहीं दिया गया, आपको ये 75 याद रखना है। बिहार में पागल खाना कहाँ पर स्थित है, तो उस समय पागल खाना जो था ये रांची में था, आपको पता है रांची में, तो राइट आंसर इसका रांची हो जाता। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा।
वर्तमान में रांची अब झारखंड में चला गया है। देखिए बिहार में लोकसभा के सांसदों की संख्या कितनी है? तो लोकसभा में सांसदों की संख्या जो है, यानी कि लोकसभा में बिहार से कितने सीट हैं ये आपसे पूछा गया है, तो बताइए लोकसभा में। तो देखिए ये उन्नीस सौ पंचानवे में पूछा गया है। वर्तमान की अगर हम बात करते हैं तो लोकसभा में 40 है, ठीक है, और राज्यसभा में 16 सीट है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि बिहार से लोकसभा सीटों की कुल संख्या कितनी है, तो 40 हो जाएगा, जैसे कि मैंने आपको अभी बताया कि 40 हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखना है 40 हो जाएगा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि बिहार से लोकसभा के लिए कुल कितने सदस्य चुने जाते हैं, तो देखिए ये 2015 में प्रश्न पूछा गया है, राइट आंसर इसका 40 हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिएगा कि बिहार में प्रस्तावित महिला आयोग की अध्यक्षता कौन करेगा, तो देखिए बिहार में जो अभी फिलहाल महिला आयोग के अध्यक्ष हैं ये पद अभी खाली है, ठीक है, तो आप ये करंट अफेयर्स से रिलेटेड प्रश्न बन सकता है अगर हाल में इनकी नियुक्ति की जाती है तो, क्लियर। तो अभी खाली है। आ, कुछ दिन पहले जो थी वो कौन थी, तो वो आ, दिलमणि मिश्रा जी थी, सुश्री दिलमणि मिश्रा, लेकिन फिलहाल अभी मेरे ख्याल से कोई नहीं है इस पद पर। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा कि जमशेदपुर किस नदी के किनारे स्थित है, तो ये स्वर्ण रेखा हो जाएगा, राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि हाल ही में बिहार से कौन सा नया राज्य बना है, तो ये राज्य है Jharkhand, option number C right answer हो जाएगा। कौन सा राज्य है? झारखंड। और ये जो है 15 नवंबर 2000 को, 15 नवंबर 2000 को यह बना था। और फ्रेंड्स यह भारत का 28वां राज्य के रूप में इसको स्थापित किया गया था उस समय, क्लियर। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेंगे कि बिहार का कौन सा राज्य, बिहार का कौन सा शहर झारखंड राज्य की राजधानी बना, तो ये रांची बना था। झारखंड राज्य स्थापित हुआ था 15 नवंबर सन 2000 में, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। बिहार में तेल शोधक कारखाना कहाँ है, तो ये बरौनी में है, ठीक है फ्रेंड्स, बरौनी में तेल शोधक कारखाना है, ध्यान रखना है आपको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि बिहार के निम्न जिलों में सबसे बड़ा जिला। अब देखिए यहाँ सबसे बड़ा जिला जो है निम्न में से पूछा गया है, इसमें से आपसे पूछा गया है सबसे बड़ा जिला, इसमें से गया हो जाएगा, क्लियर, गया हो जाएगा क्षेत्रफल के अनुसार से, इसमें से सबसे बड़ा जिला ये चार ऑप्शन में से, चूंकि निम्न शब्द लगा दिया गया है, क्लियर। और सबसे बड़ा है कौन, तो ये पश्चिमी चंपारण है, सबसे बड़ा जिला बिहार का क्षेत्रफल के हिसाब से पश्चिमी चंपारण है। कौन सा जिला झारखंड राज्य में शामिल नहीं है, तो कौन सा नहीं है, तो राइट आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, option number D right answer हो जाएगा। कौन सा शामिल नहीं पूछा गया है, तो दरअसल ध्यान देंगे, देखिए गोदा, रांची और बोकारो तीनों जो हैं ये झारखंड राज्य के जिले हैं, तो इनमें से कोई नहीं राइट आंसर हो जाएगा। बिहार में इस्पात प्लांट यानी कि स्टील प्लांट का केंद्र कहाँ पर है, तो आपको पता है कि स्टील प्लांट जो था फ्रेंड्स ये धनबाद, ठीक है, धनबाद में था। प्रश्न जो है दो हज़ार, माफ़ करेंगे उन्नीस सौ निन्यानवे में पूछा गया था, क्लियर। अब जो है बोकारो अलग जिला बन चुका है, ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा अगला क्वेश्चन हमारा है कि नीचे दिए गए दो वक्तव्य दिए गए हैं, नीचे दो जो देखिए यहाँ पर कथन दिया गया है और दूसरा कारण दिया गया है, जिनमें से कथन ए और दूसरा कारण आर है, दोनों को ध्यानपूर्वक पढ़िए। चलिए पढ़ते हैं कि दक्षिण बिहार, कथन कर रहा है कि दक्षिण बिहार उत्तरी बिहार की अपेक्षा अधिक विकसित है। बिल्कुल अधिक विकास हुआ है, यहाँ पर सड़कों का भी विकास बहुत ज़्यादा हुआ है। कारण दिया गया कि दक्षिण बिहार में उद्योगों का विकास हुआ है, तो थोड़ा बहुत उद्योगों का विकास इस एरिया में हुआ है। ठीक है फ्रेंड्स, पटना, गया, ये सब जो है यहाँ पर थोड़ा सा विकास हुआ हुआ है। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? देखिए ए और आर दोनों सही हैं और ये जो है सही व्याख्या करता है, आर जो है सही व्याख्या करता है ए की। क्लियर? तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये 49 क्वेश्चन थे, इतना ही क्वेश्चन घटना चक्र में दिया गया है, इनको मैंने आपको कवर करवा दिया है। फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। लगभग हम लोगों ने घटना चक्र बुक को कवर कर लिया है, सभी वीडियोस का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, देख लीजिएगा।